Hello guys, welcome back to our channel. आज हम पढ़ने वाले हैं rank Nullity Theorem और Sylvesties law for nullity इसको कहा जाता है, दोनों नाम से जानते हैं इसको। ये थ्योरम वेरी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर में बहुत बार पूछा गया है, ऑलमोस्ट हर बार पूछा जाता है इस चैप्टर से। आज हम चैप्टर पढ़ रहे हैं rank and nullity of a linear transformation, very very important topic है गाइज। और इस थ्योरम को पढ़ने से पहले मैं आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले पहला टर्म आता है हमारा linear span of a set, ये आपको पता होना चाहिए। इसका डेफिनेशन सिंपल सा है कि एस जो है वो सबसेट होना चाहिए, सॉरी एस जो है वो नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए, नॉन एम्प्टी समझ गए आप। साथ ही यहाँ set of all linear combination, linear combination जो है किसी भी एलिमेंट, बहुत सारे एलिमेंट होंगे, फाइनाइट एलिमेंट्स होंगे, उसको हम लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखेंगे तो वो हमारा लीनियर स्पान कहलाता है। दैट मीन्स डेफिनेशन इसका ये कहता है set of all linear combination of finite sets is called linear span of a set, ये डेफिनेशन होता है इसका। अब बेसिस समझते हैं, बेसिस क्या होता है। बेसिस एक एस एलिमेंट लेंगे जो कि एस एक सबसेट होगा वी का, Vector Space का सबसेट होगा एस। यहाँ पे क्या होता है गाइज कि दो कंडीशंस को हमें सेटिस्फाई करना होता है। पहला कंडीशन क्या कहता है हमारा बेसिस में, बेसिस में पहला कंडीशन कहता है कि वो लीनियर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, लीनियर इंडिपेंडेंट होना चाहिए, पहला कंडीशन है ये। अब लीनियर इंडिपेंडेंट क्या होता है आप लोग को पता नहीं होगा अगर, तो लीनियर इंडिपेंडेंट जो है, अगर हम किसी भी लीनियर कॉम्बिनेशन को इज इक्वल टू जीरो करते हैं और वहाँ पे A one, A two, A three, A N तक है मान लेते हैं अगर, तो ए वन से ए टू पूरे वैल्यू का जीरो आ जाता है, दैट मीन्स वो एल आई कहलाता है, लीनियर इंडिपेंडेंट कहलाता है, लीनियर इंडिपेंडेंट कहलाता है। अब यहाँ पे बेसिस का सेकंड कंडीशन क्या होता है, बेसिस का सेकंड कंडीशन में होता है कि linear span L S is equal to V, L S is equal to V कहने का मतलब एस जो है जनरेट कर रहा है वी को। अब आपको एल एस मैंने जस्ट अभी पढ़ाया कि लीनियर स्पान क्या होता है, set of all linear combinations, set of all linear combinations of finite set is called linear span L S. तो यहाँ पे एस जनरेट करना चाहिए लीनियर जो कॉम्बिनेशन होगा उसी को जनरेट बोलते हैं प्रकार से। तो यहाँ L S is equal to V होना चाहिए, मतलब सारे लीनियर कॉम्बिनेशन वी को जनरेट करना चाहिए, या लीनियर कॉम्बिनेशन भी होना चाहिए तो जनरेट हो जाता है। तो ये बेसिस का कंडीशन है। इस थ्योरम को पढ़ने के लिए आपको लेक्चर वन मैंने जो बनाया है उसे जरूर देखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ ही मैंने आपके लिए Playlist बनवा दिया है, वहाँ जाके आप पहला लेक्चर देख सकते हो। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। अब आते हैं गाइस थ्योरम के ऊपर। थ्योरम क्या है हमारे पास, rank Nullity Theorem बोलते हैं या फिर Sylvesties law for nullity, इन दोनों फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है। तो स्टेटमेंट आपको बुक से देख लेना है, सिंपल सा स्टेटमेंट है। यहाँ प्रूव करना है हमें rank T is plus nullity T is equal to dimension U, D I M U. यहाँ मैंने यहाँ भी लिखा है रैंक को हम रो टी से लिखते हैं, N T is equal to dimension U. तो सबसे पहले प्रूफ में क्या करना है हमको, सिंपल सा चीज़ है, टी को मान लेना है कि Linear transformation है, यू से वी, टी Linear transformation है, let T such that U से V be a linear transformation. अब यहाँ पे आपको एन टी पता होना चाहिए, एन टी मैं पहले लेक्चर में पढ़ाया डिटेल में। अल्फा जो है यू से बिलोंग करेगा, alpha, alpha one, alpha two, U से बिलोंग कर रहा है। T alpha is equal to zero, null जैसे ही बोला T alpha is equal to zero dash, मतलब सारे का जो ट्रांसफॉर्म होगा, सारे का जो इमेज होगा, अल्फा का जितने भी एलिमेंट्स हैं उसके सारे इमेज जो होंगे जीरो डैश का होगा, मतलब इमेज जीरो डैश होगा सारे का, और वो जो कि वी से बिलोंग करता है, देन वो कहलाता है एन टी का डेफिनेशन है ये।
अब एन टी जो है ये यू का सब स्पेस होता है, N T is a sub space of U. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहा हूँ मैं, N T is a sub space of U, ये आपका बहुत आगे यूज़ होगा। आर टी में आ जाइए, आर टी यहाँ बीटा बिलोंग करता है, सपोज मान लेते हैं जहाँ जीरो डैश है वो बीटा है, beta belongs to V such that T alpha is equal to beta, मतलब अल्फा का जो इमेज है ट्रांसफॉर्म होने के बाद इमेज जो है बी बीटा में बन रहा है। सिंपल सी बात है, अल्फा यू से बिलोंग कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे आर टी में क्या होता है, आर टी सब स्पेस होता है वी का, R T is a sub space of V और एन टी यू का सब स्पेस होता है। इतना आपको समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे आप आइए, let dimension U, dimension U जो है मतलब यू, यू एक VECTOR SPACE है। यहाँ पे हमने क्या किया, एक फाइनाइट मान लिया, मतलब फाइनाइट मतलब जिसको हम गिन सकते हैं, ठीक है। तो एन तक हमने मान लिया, एन वैल्यूज़ हैं यहाँ पे, एलिमेंट्स हैं, तो डायमेंशन बोलेंगे उसको, एलिमेंट्स हैं उसको क्या बोलेंगे, dimension. Dimension U is equal to N. अब मैंने आपको बताया कि यू डायमेंशन यू यहाँ एन है, तो ये फाइनाइटली डायमेंशनल VECTOR SPACE बोलते हैं, F D V finitely dimensional vector space, that is U is a finite dimensional vector space. अगर ये फाइनाइट डायमेंशनल VECTOR SPACE है, अब एन टी मैंने आपको बताया कि सब स्पेस होता है, N T is a sub space of U, so ये भी क्या हो जाएगा, फाइनाइट डायमेंशनल VECTOR SPACE हो जाएगा। सिंपल सी बात है, सब स्पेस में वही क्वालिटी होता है कि अगर VECTOR SPACE का सब स्पेस है मतलब सारे क्वालिटी सब स्पेस में सारे क्वालिटी आ जाएंगे VECTOR SPACE का, ठीक है। तो फाइनाइट डायमेंशनल VECTOR SPACE हो गया ये। लेट अब मान लेते हैं यहाँ अल्फा वन से अल्फा के तक, जो कि बेसिस है एन टी का। बेसिस मान लिया मतलब क्या होता है, बेसिस मानने का मतलब ये है गाइस कि यहाँ पे दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर लिया है तभी वो बेसिस कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ लीनियर स्पान भी पहले से है ये, और एल आई भी पहले से है, और ये भी बेसिस है हमारा, डायमेंशन यू जो माना है हमने ये भी बेसिस है, ठीक है। तो यहाँ पे के तक माना हमने एलिमेंट के तक, तो ये N T is equal to K हो गया। नाउ एक्सटेंशन थ्योरम के थ्रू, एक्सटेंशन थ्योरम के थ्रू क्या होता है कि अगर आपने के तक माना है इसको हम एक्सटेंड कर सकते हैं, एस कैन बी, इसको मान लेते हैं ये एस है अगर सपोज, तो S can be extended as a basis for U. Let हमने क्या किया, के तक माना पहले, उसको हमने एक्सटेंड किया और आगे तक के, के प्लस वन से एन तक चले गया। तो आपने देखा कि डायमेंशन एन तक तो हमने यू मान लिया है, तो be the basis of U हो गया, बेसिस यू का बन चुका है। S dash is equal to alpha one alpha two, U का बेसिस हो गया। अब तक मान रहे हैं हम, अभी थ्योरम प्रूफ स्टार्ट नहीं हुआ है। अब यहाँ पे देखिए T alpha one, T alpha two, T alpha K और T alpha N subset of R T है। क्यों हुआ ऐसा ये, क्योंकि देखिए, क्योंकि यहाँ पे इन सारे का जो इमेज है वो आर टी में बनेगा, इसलिए ये सबसेट कहलाएगा। कि आपको मालूम है यहाँ पे क्या होता है आर टी में definition, T alpha is equal to beta, मतलब ये सारे के एलिमेंट क्या होंगे, बीटा होंगे, मतलब जो कि वी में बिलोंग करेगा। और ये क्या होता है, आर टी वी का सब स्पेस होता है, दैट मीन्स ये सबसेट हो गया इसका, ठीक है। Now we will show that, हम ये प्रूफ करने वाले हैं। आप पहला कंडीशन में आ जाइए। हाँ, अब आपको समझना कुछ ये है, अब समझिए ध्यान से। यहाँ पे हमने माना है एन तक, डायमेंशन यू को हमने एन तक मान लिया, चलिए यहाँ एन लिख दीजिए। एन टी कहाँ है हमारे पास, एन टी हमारे पास के तक है, इसको के मान लो आप। अब आपको बोलेंगे कि रैंक टी निकालो, रैंक टी हमें निकालना पड़ेगा बस, बाकी सब तो हमने मान लिया है बेसिस मान के। तो यहाँ से कैसे निकालोगे आप रैंक टी, इसको इधर शिफ्ट कर दो, एन माइनस के हो जाएगा, मतलब ये हमें एन माइनस के दिखाना है। कहने का मतलब ये है कि ये एन पूरा जो है ये यू है, के तक एन टी है, तो इतना तो आर टी होगा ना, के प्लस वन से अल्फ़ा एन तक का ही काम है हमें पूरा, हम पूरा जो शो करने वाले हैं बेसिस वगैरह सब चीज़ के प्लस वन से अल्फ़ा एन तक ही शो करने वाले हैं। चलिए पहले कंडीशन में आ जाइए, first we shall prove that, हम ये प्रूफ करेंगे यहाँ पे कि एल ब्रैकेट में टी अल्फ़ा के प्लस वन, अब सारा काम के प्लस वन में होने वाला है, के प्लस वन से अल्फ़ा एन तक is equal to R T, is equal to R T का मतलब क्या होता है, ये स्पान है, जनरेट कर रही है, आर टी VECTOR SPACE को जनरेट कर रहा है। मैंने आपको बताया था कि एल एस पहले बताया था, मैंने समझाया था कॉन्सेप्ट, वही चीज़ है ये हमें पहले स्पान प्रूफ करना, दैट मीन्स कहने का मतलब ये है कि हमें के प्लस वन से अल्फ़ा एन तक को बेसिस प्रूफ करना पड़ेगा पहले। सपोज मान लेते हैं लेट एनी बीटा बी जो कि आर टी से बिलोंग कर रहा है, देन देयर एग्जिस्ट अल्फ़ा जो होगा वो यू से बिलोंग करेगा। आपको मालूम है अगर बीटा लेंगे हम वी से बिलोंग करेगा, अगर बीटा आर टी से बिलोंग कर रहा है मतलब दैट डेफिनेटली यहाँ पे अल्फा कोई बैठा है जो कि यू से बिलोंग करेगा, और यू से जैसे बिलोंग किया मतलब T alpha is equal to beta, ठीक है, कंडीशन आ गया। तो यहाँ पे आपको मालूम है अगर अल्फा यू से बिलोंग कर रहा है तो इसका मतलब क्या है, उसको लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये बेसिस है ऑलरेडी। तो यहाँ पे alpha is equal to A one alpha one, A two alpha two से ए एन अल्फा एन हो गया, बीटा इज इक्वल टू ये टी। अब यहाँ पे अल्फा का वैल्यू जो है, ये वाला अल्फा का वैल्यू जो आया है इसे अब इसमें पुट कर दो, ये वाले इक्वेशन में पुट किया ऐसा इस तरीके से, तो बीटा इज इक्वल टू ये हो गया। अब आपको मालूम है यहाँ पे टी जो है Linear transformation है, तो टी अगर Linear transformation है तो इसको आप अलग अलग कर सकते हो, यहाँ से ए वन को बाहर कर दो टी अल्फा वन हो जाएगा, ए टू बाहर कर दो टी अल्फा टू हो जाएगा, वैसे एन तक करना है आपको सेम। फिर सिंस आपको पता है कि ये तो पहले से क्या है, अल्फा वन से अल्फा के तक जो है वो तो एन टी है, मतलब नल टी है, ये हमने माना था ना के तक बेसिस है एन टी का, एन टी जैसा ही हुआ मतलब सारे टर्म जीरो हो जाएंगे उसके, बेसिस है इसका मतलब क्या है, वहाँ पे लीनियर इंडिपेंडेंट भी होगा, और लीनियर इंडिपेंडेंट है और एन टी है तो हमेशा सारा टर्म जीरो डैश में होगा, आपको पता है सारा जो मैपिंग होने वाला है जीरो डैश में होने वाला है। तो आप जहाँ पे अल्फा वन अल्फा टू है, alpha I is equal to zero dash होगा, तो I is equal to one to K तक है, और के तक ही हमने माना है यहाँ पे, तो के तक हम जीरो पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारा value alpha one alpha two alpha three सारा वैल्यू जीरो हो जाएगा, आप जीरो पुट कर दो यहाँ पे, के वाला पार्ट पूरा खत्म, बचा हमारे पास ये पार्ट, सारा काम इस पार्ट में होने वाला है के प्लस वन से एन तक में। तो बीटा इज इक्वल टू ये आ गया। यहाँ तक आई हो आपको अच्छे समझ आ गया होगा। आपको पता है कि बीटा जो है आर टी से बिलोंग करता है, इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पे लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में इसे लिख सकते हैं टी अल्फा वन इसे, ठीक है। तो अगर हम लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं तो मैंने बताया आपको set of all linear combination of a finite set तक है, तो उसको आप लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखते हो तो वो जनरेट करने लग जाता है। तो यहाँ पे स्पान हो गया, लीनियर स्पान आर टी, मतलब ये जनरेट करता है आर टी को। तो पहला कंडीशन हमने बेसिस का प्रूफ कर दिया। अब सेकंड कंडीशन में आ गए हम बेसिस के। So now we shall show that T K plus one, हमारा सारा काम के प्लस वन से एन तक होने वाला है। मैं आपको बारह बता रहा हूँ, यहाँ पे मैंने समझाया आपको कि इतने से इतने तक का ही काम है, क्योंकि ये तो हमारा एन टी है, ये पूरा यू है और इतना आर टी है, तो आर टी को हमें प्रूफ करना है बेसिस, तो हम इतने का ही काम करेंगे पूरे में। तो यहाँ पे आप देखिए इस लीनियरली डिपेंडेंट हमें प्रूफ करना है, ठीक है। उसके हमने के प्लस वन से एन तक मान लिया, फील्ड से बिलोंग करता है। उसके बाद देखिए इसका जब हम लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखेंगे, इसे प्रूफ करने के लिए वैल्यू इसका जीरो करने के लिए हम इसको जब लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखेंगे तो आपको मालूम है कि यहाँ जीरो डैश है, ठीक है। यहाँ भी हमने लिखा था कहीं जीरो डैश, अगर ये जीरो डैश है इसका मतलब क्या है, लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखा है हमने, ठीक है, टी इज Linear Transformation है क्योंकि। तो यहाँ पे आप देखिए जीरो डैश के फॉर्म में लिखा है, मतलब ये सारा टर्म क्या हो गया, एन टी से बिलोंग करेगा। जब भी किसी का मैपिंग अगर जीरो डैश में होता है, इसका मतलब मैंने आपको बताया था जीरो डैश में अगर मैपिंग होगा तो वो एन टी से बिलोंग करेगा। अगर एन टी से बिलोंग करेगा दैट मीन्स उसको हम लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे के प्लस वन से एन तक एन टी बिलोंग कर गया, ठीक है। तो यहाँ से के प्लस वन अल्फा एन तक कैन बी एक्सप्रेस्ड एज, हम इसे लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं जो कि बेसिस है एन टी का, ठीक है। आपको पता है कि हमने बेसिस मान लिया, अब ये बिलोंग करेगा एन टी से, दैट मीन्स वो बेसिस हो जाएगा। और यहाँ पे आप देखिए एक चीज़, एक चीज़ बस आपको ध्यान रखना है, ये जो आप लाइन देखो रेड वाला, यहाँ से यहाँ तक को आप एक एलिमेंट मानिए अभी, ठीक है। पूरा जो है लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में सब एक एलिमेंट मानिए, और यहाँ पे हम इसे इस एलिमेंट को लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखेंगे C one alpha one C two alpha two से सी के अल्फा के, जहाँ पे सी वन सी टू जो है सिंपल स्केलर्स है, फील्ड से बिलोंग करता है। अब इस सी को आप इधर शिफ्ट कर लीजिए, अगर ये लाइन आप भूल गए तो आप प्रूफ नहीं कर पाओगे। अब ये वाले सी वन वाले पार्ट को इधर ला लीजिए यहाँ पे। अब यहाँ पे माइनस में लाएंगे जब इसको हम, तो क्या होगा यहाँ पे आप देख रहे हो, ध्यान से देखो, यहाँ पे अल्फा वन भी आ गया, अल्फा टू भी आ गया, अल्फा के भी आ गया, के प्लस वन भी आ गया अल्फा का, और अल्फा एन भी आ गया। मैंने आपको पहले बताया था यहाँ पे डायमेंशन एन तक हमारा क्या होगा, यू होगा, और यहाँ पे पूरा एलिमेंट यू में आ गया, दैट मीन्स वन से हमने पूरा एन तक एलिमेंट ला लिया यहाँ पे। इसका मतलब अल्फा वन से अल्फा एन तक है, that is basis of U है। वो ऑलरेडी आपको पता है कि हमें हमें ऑलरेडी पता है कि वन से एन तक तो बेसिस ऑफ यू है। अगर यू का बेसिस है हम कह सकते हैं कि वो लीनियरली इंडिपेंडेंट भी होगा, क्योंकि बेसिस का कंडीशन पहला होता है कि हमें लीनियर इंडिपेंडेंट प्रूफ करना पड़ता है। अगर वो बेसिस पहले से है तो उसका मतलब क्या होगा, वो लीनियरली इंडिपेंडेंट भी होगा। अगर इंडिपेंडेंट है इसका मतलब क्या, वो सारे सामने जो कोफिशिएंट हैं, मतलब सामने जो स्केलर्स हैं, उन सारे का वैल्यू जीरो होगा। C one C two C three सारे का वैल्यू क्या होगा, जीरो हो गया। सेम के वन के प्लस वन के प्लस टू का ए एन तक जीरो हो गया। तो ये हमने प्रूफ कर दिया कि ये एल आई है, linear transformation, sorry linear independent है। उसके बाद क्या होगा, यहाँ से टी के प्लस वन टी अल्फा के प्लस टू, ये बेसिस हो गया आर टी का। क्यों, जब ये लीनियर इंडिपेंडेंट भी प्रूफ हो चुका है, यहाँ हमने लीनियर स्पान भी प्रूफ लीनियर स्पान भी प्रूफ कर दिया, जब दोनों कंडीशन हमने प्रूफ कर दिया एल आई और स्पान, जब दोनों कंडीशन प्रूफ हो जाता है वो भी के प्लस वन से एन तक का, दैट मीन्स वो आर टी बिलोंग करेगा। और के प्लस वन से एन तक को हम कैसे लिखते हैं, एन माइनस के, मैंने आपको बताया था यहाँ पे। आप क्या करोगे, यहाँ पे एन तक है, इसको वन से एन तक यू होता है, इस पूरे को यू मान लेते हैं। सपोज ये लाइन है मान लो, इसको आपने यू मान लिया पूरा, ये पूरा यू है, यहाँ तक मान लेते हैं के है, इस पार्ट को निकालना है मुझे, तो कैसे करूँगा, यू माइनस के करूँगा ना, तो सेम चीज़ है, एन तक है, एन माइनस के पार्ट को करूँगा, एन माइनस के, तो यहाँ से आ जाएगा एन माइनस के। तो यहाँ पे हमने लिखा कि डायमेंशन आर टी अब एन माइनस के हो जाएगा। तो फॉर्मूला में प्रूफ करना था dimension U is equal to, plus करने के बाद rank plus nullity is equal to हमने एल एच एस लिया, rank plus nullity is equal to put कर दिया वैल्यू, रैंक का वैल्यू होता है एन माइनस के, अभी हमने निकाला R T N minus K dimension का प्लस के, नलिटी का वैल्यू क्या है यहाँ पे के है, के के कैंसिल हो गया, एन आ गया, एन क्या है डायमेंशन यू है। तो इस तरीके से आपको बहुत ही ध्यान से मैंने समझाने का प्रयास किया, बहुत इसी तरीके से ये होता है प्रूफ इसका Rank-Nullity Theorem का। तो गाइज ये लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने बहुत ही मेहनत से आप लोगों के लिए शॉर्ट नोट्स तैयार किया, क्योंकि बुक में जो है वो एकदम समझ नहीं आ रहा है या फिर थोड़ा कुछ कुछ स्टेप्स कटा हुआ है, समझ नहीं आ रहा है। मैंने आपको बहुत ही डिटेल वाइज समझाया है, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास किया है बेसिक से। सो आप लेक्चर को अगर एक बार में आपको समझ नहीं आ रहा है तो फिर से ट्राई कीजिए, सेकेंड बार फिर से देखिए। और गाइस अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अगर आपने पहले का लेक्चर्स नहीं देखा है तो मेरे Playlist में जाइए, आप लेक्चर वन देखिए और बाकी चैप्टर्स के लेक्चर्स को चेक कीजिए, उसको भी देखिए। और कमेंट करना मत भूलिएगा, कमेंट आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फीडबैक जरूर देना है आपको, फीडबैक आप जरूर दीजिएगा। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नए लेक्चर में नए टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।
Music keeps me on and on.